हाय एवरीवन, दोस्तों स्वागत है आप लोगों का Diploma ITI Dose पर। दोस्तों जितने भी कैंडिडेट IOCL पाइपलाइन 6 नवंबर को एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, तो फाइनली काफ़ी कैंडिडेट का डिमांड है कि सर SPPT के लिए वीडियो प्रोवाइडेड कराइए विद एक्सप्लेन के साथ। तो मैं फाइनली आप लोगों को सेलेक्टेड कैंडिडेट फाइनली जो अभी पाइपलाइन में रिसेंट में ही सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं, तो फाइनली वो SPPT से ही होकर गुजरे हैं, तो फाइनली उनसे सजेशन लेने के बाद total A to Z S SPPT में आप लोगों को क्या होने वाला है टोटल एक्सप्लेन किया जाएगा। वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग बन सकता है, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि यदि वीडियो लॉन्ग बन सकता है तो आप स्पीड को थोड़ा सा इंक्रीज करके आप वॉच कर सकते हैं ताकि आपका भी टाइम सेफ बच सके। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, अभी 2022 के रिक्वायरमेंट में कुछ दिन पहले मैं आपको सैलरी स्लिप दिखाया था IOCL pipeline division का नॉन non executive post के लिए जो भी इंजीनियर असिस्टेंट वाले कैंडिडेट है। तो मैं बता दूं दोस्तों कि उन्होंने SPPT में आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा ये कि आप लोग 6 नवंबर को जैसे एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, उससे पहले आप लोगों से मैं सजेशन आपको देना चाहूँगा कि आप लोग ए टू जेड जितने भी डॉक्यूमेंट है, डॉक्यूमेंट का डॉक्यूमेंट ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है आप लोगों के पास, टोटली आप लोगों को आप लोगों को कलेक्ट करके और वन सेट आप लोगों को फाइनली फोटो कॉपी सेल्फ अटेस्टेड करके लेकर जाना है। साथ ही साथ आप लोगों को ओरिजिनल भी लेकर जाना है, क्योंकि 6 नवंबर को फाइनली आप लोगों का एग्जाम डेट रिटन टेस्ट होगा। उसके बाद से जैसे मॉर्निंग में आप लोगों का मॉर्निंग में यानी 7 नवंबर को फाइनली आप लोगों का रिजल्ट भी अनाउंस कर दिया जाएगा किस किस कैंडिडेट का फाइनली SPPT के लिए सिलेक्शन हुआ है। तो सबसे पहले SPPT में होता क्या है, जो भी आपको बताया जा रहा है with fact and with explain के साथ। इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी कंटेंट यहाँ पे आप लोगों तक प्रोवाइडेड कराया जाता है बिल्कुल जेन्युइन रहता है और with fact and with explain के साथ आप लोगों को बताया जाता है। यहाँ पे मैं आपको बात करूँगा SPPT के लिए। देखिए SPPT में होता क्या है, पहले तो SPPT इसलिए कराया जाता है आप लोगों को केवल क्वालिफाई नेचर के लिए है और सिलेक्शन आप लोगों को फाइनली आप लोगों को हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन किस पॉइंट पर डिपेंड करता है टोटली अभी इस वीडियो में मैं बताऊंगा। तो उससे पहले मैं बता दूं कि SPPT आप लोगों को क्वालिफाई नेचर का रहेगा और सबसे पहले आप लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। जैसे जो भी कैंडिडेट क्वालिफाई करेंगे SPPT में और वन सीट पे फाइनली आप लोगों को फाइव कैंडिडेट बुलाने वाले हैं, वन रेशियो फाइव यानी एक सीट पे पाँच कैंडिडेट को बुलाते हैं, जिसमें से SPPT में जो भी कैंडिडेट जाते हैं सबसे पहले उनका डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। उसके बाद से ये SPPT केवल क्वालिफाई नेचर रहता है और उसके बाद से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा तो आपको आपको यहाँ पे इंटरव्यू लिया जाता है पाँच मिनट, यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका क्लियरली हो जाएगा, कोई भी डिफॉल्ट नहीं आएगा, हंड्रेड परसेंट आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया। आपको जैसे आप मान लीजिए मैकेनिकल से हैं तो आपको एक ही साथ जितने भी कैंडिडेट रहेंगे, जैसे मान लीजिए सीट तो उतना ज़्यादा रहता नहीं है, कहीं पे सीट एक है, कहीं पे दो सीट है, कहीं पे तीन सीट है, तो बहुत बहुत, बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट लिस्टेड होते हैं कैंडिडेट SPPT के लिए। तो दो दस से जहाँ दो सीट रहेगी दस कैंडिडेट जाएंगे, तीन सीट है पंद्रह कैंडिडेट जाएंगे, वन सीट पे पाँच कैंडिडेट जाते हैं। तो एक ही साथ बिल्कुल अलग अलग नहीं कैंडिडेट को बुलाया जाता है, एक ही साथ सभी कैंडिडेट को एक रूम में बुलाया जाएगा। रूम में बुलाने के बाद से आप लोग को होगा क्या, थोड़ा सा जो भी आपके डिपार्टमेंट के जो एक्सपर्ट लोग बैठे रहते हैं, जैसे मैकेनिकल के हैं आप कोई भी कैंडिडेट या इलेक्ट्रिकल है तो इलेक्ट्रिकल के एक्सपर्ट, एक्सपर्ट वहाँ पे बैठे रहेंगे दो से तीन आदमी, और वहाँ पे एक लेडीज़ भी रहेंगी, जिसमें से आप लोगों को कुछ किया नहीं जाएगा। करना इतना आप लोगों को सबसे पहले पाँच या तीन या चार मिनट का आप लोगों का इंट्रोडक्शन होगा। इंट्रोडक्शन होने के बाद से सिंपली इंट्रोडक्शन होने के बाद से इसमें आपको बताना चाहूँगा, ये कंटेंट जो मैं आप लोगों को दे रहा हूँ यहाँ ये चैनल पर बिल्कुल बिल्कुल यूनिक ये कंटेंट है। कई लोग SPPT बताए हैं बट वो बिल्कुल रॉन्ग है, वो ऐसे ही इस एडवर्टाइजमेंट को देखते हुए बताए हैं, लेकिन जो कैंडिडेट सेलेक्टेड है उनके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद से इंट्रोडक्शन के बाद से आप लोगों को एक पेपर दिया जाएगा, सभी कैंडिडेट को बैठा दिया जाएगा। उसके बाद से एक जितने भी कैंडिडेट एक साथ जाएंगे किसी एक ही डिसिप्लिन के, जैसे एक ही जैसे मैकेनिकल है तो एक ही बार केवल सभी कैंडिडेट मैकेनिकल के जाएंगे और वहाँ पे आप लोगों का दस क्वेश्चन पूछा जाएगा। आप लोगों का ये डिस्क्रिप्शन टाइप क्वेश्चन रहता है, जैसे इसमें आप लोगों का दस क्वेश्चन रहेगा, ये नॉर्मल ही क्वेश्चन रहता है लेकिन प्रैक्टिकली इसमें क्वेश्चन आता है। इस दस क्वेश्चन में आप लोगों को लिखना पड़ता है। जैसे एक क्वेश्चन कोई किसी पॉइंट पे आ गया, जैसे मान लीजिए वर्नियर कैलिपर पे आ गया तो उस वर्नियर कैलिपर को टोटल आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, उसमें लिखना पड़ता है। उसके बाद दस क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना पड़ता है। ये दस क्वेश्चन टोटल पच्चीस नंबर का रहता है, एक क्वेश्चन टू पॉइंट फाइव नंबर का रहता है। तो ये आप लोगों को पेपर दिया जाएगा एक, जिसमें दस क्वेश्चन रहेंगे। यहाँ पे आप लोगों को एक्सप्लेन करना रहेगा, आपको लिखना पड़ेगा पूरा उसके और रिगार्डिंग एनालिसिस जितने भी उसके जैसे कोई भी इंस्ट्रूमेंटेशन इंस्ट्रूमेंट दे दे रहे हैं, इक्विपमेंट दे दे रहे हैं, उसके रिगार्डिंग आपको टोटली वहाँ पे लिखना पड़ेगा। उसके बाद से ये 2.5 नंबर का रहेगा। उसके बाद से नेक्स्ट आप लोगों का ये होगा कि जितने भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, जितने भी कैंडिडेट SPPT के लिए जाते हैं, यहाँ पे बाय हैंड यानी हाथों से कुछ भी नहीं कराया जाता है यहाँ पे कि मतलब कोई जॉब करके दिखाइए या कोई भी वर्क पीस बना कर दिखाइए, ऐसा कुछ नहीं रहता है। आप लोगों को टोटली वो टोटल पेपर दे दिया जाएगा, दस क्वेश्चन रहेगा उसमें, उसको आप लोगों को लिखना पड़ता है। उसी के हिसाब से आप लोगों को फाइनल शॉर्ट लिस्टेड करते हैं, उसमें कितने अच्छे से कैंडिडेट जो है कि उसमें परफॉर्मेंस किए हैं। और उसके बाद से वहाँ पे कुछ जैसे मान लीजिए सेफ्टी शूज़ से, जैसे सेफ्टी शूज़ जितने भी होती है सेफ्टी इक्विपमेंट में सभी कैंडिडेट के लिए कॉमन रहता है। तो सेफ्टी का काफ़ी जैसे शूज़ हो गया, हेलमेट हो गया, गॉगल हो गया, जितने भी होता है अलग अलग प्रकार का वहाँ पे रख दिया जाता है। और उसमें से पूछा जाता है कि मतलब अगर ये शूज़ है तो किसके लिए आता है और कौन सा गॉगल कब यूज यूज किया जाता है, टोटली इसी टाइप रहेगा। और वहाँ पे आप लोगों को सामने आपको सभी सामने आप लोगों के पास आपके सामने सभी इक्विपमेंट को रख दिया जाएगा, वहाँ से पूछ लिया जाता है कि ये बताइए अगर ये कोई मेजरमेंट है तो इसका क्या काम है, क्या मेजर करेगी, प्रेशर मेजर करेगी या क्लियरेंस मेजर करेगी या गैप मेजर करेगी। टोटल इस तरह से आप लोग से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है सिंपली। यही ये टोटल था ये एस पी पी टी में, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता है। टोटली आप लोगों को ये जो भी था ए टू जेड एनालिसिस मैं आप लोगों के सामने कर दिया। फाइनली ये एस पी पी टी सात नवंबर से नौ नवंबर तक चलने वाला है और इसी के बीच में फाइनली सात और नौ के बीच में सभी कैंडिडेट का एस पी पी टी हो गया, स्किल प्रोफिशिएंसी टेस्ट फाइनली हो जाएगा। तो ये एस पी पी टी केवल क्वालिफाई नेचर का है और जो भी एक्सप्लेन किया गया बिल्कुल ऐसा ही आप लोगों को देखने को मिलेगा आफ्टर छः नवंबर, जिससे जो भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड होते हैं एस पी पी टी के लिए। तो ये था इम्पोर्टेंट जो भी रिगार्डिंग एस पी पी टी। तो और इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता है। कुछ लोग ये बता रहे हैं कि एक एक कैंडिडेट को बुलाए जाएंगे, आपको बहुत ही इसमें कुछ नहीं कि केवल पेपर रहेगा आपके सामने और जो भी नॉर्मल नॉर्मल आपको बताए हैं टोटली वैसा ही होने वाला है। तो ये था कुछ इंपॉर्टेंट। आपको ये वीडियो मुझे अच्छा लगा होगा, आशा है कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो और भी कोई डाउट होता है एस पी पी टी के रिगार्डिंग आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं तुरंत आपको जो कि रिप्लाई करूँगा या कोई भी हेल्प चाहिए मैं आपको हेल्प को देने की कोशिश करूँगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।